सो हेलो गाईज आसा कते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे हैं और इस वीडियो को आखिर तक देते रहिए बिया स्किप कर क्योंकि अगर स्किप करते हैं तो बहुत कुछ मिस्स कर जाएंगे आप लोग सो गाईज आज हम फिर से बात करने जा रहे हैं उसी देश के बारे में जिसे अपने बोड़र के बारे में ही पता नहीं है हाँ मुझे पता है आप सब समझ रहे होंगे कि मैं कौन से देश के बार में बात करने जा रहा हूं बहुत तेज हो रहा हैं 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 कि हम अपने जमीन जोडते कुछ भी कुछ भी हम लोग सोते हो या हमारे चपल नहीं चोड़ते हैं तो तुम कह रहे हो कि हम अपना देश चोड़ते हैं यसे ही कुछ भी हाँ देखिए मुझे लगता है कि यह देश एक नंबर का पागल है नहीं तो क्या कोई अपने ही पेट में लाद मारता है हाँ देखो भाई पॉपलेशन के तरफ से हमारा देश दुनिया में तूसरे स्थान पर है और इसके चलते हम लोग एक बहुत बड़े मार्केट क्रियेट कर चुके हैं जिसके बज़ा से तुम लोग अपने देश के एप मोबाइल हमारे देश में सप्वाई करते हो और हम इसके बदले में हम लोग क्या करेंगे इसे बॉइकोट करेंगे और तब क्या होगा तुम अपने ही पेट में लाद मार्ने से याद आया भाई एक बार कोरुना कटम होने तो उसके बाद तुमें लाद ही लाद मारेंगे हम कसम से अब चलते हैं अब चलते हैं हमारे बाकी क तो कुछ भी नहीं है, तू इतना उच्छा तक हुए? चल ठीक है, तेरा मेरा समझ में आता है, हम तेरे को दो चार जापर दे देते हैं, और दो भी हम से कभी कभार एक दो फाय प्रेयर भी लेता है लेकिन ये नेपाल, भाई, तुछ में इतना अकर कैसे आ गया है? भाई, तेरा तो कोई बंदरगा भी नहीं है, तू तू पूरा जो सप्लायर है, मतलग जो एक्स्पोर्ट इंपोर्ट होता है, वो तो पूरे हिंदूसानी बंदरगा से करता है, मतलए अमरे देश के गीना, तो भाई, तू हम से क्यों पंगे ले रहा है? अरे भाई कुछ तो सरम कर लो कौन हैं यह लोग कहां से आते ही अभी कल की ही बात ले लो मैं न्यूज देख रहा था उसमें मैं ने देखा कि हमारे देश यानि कि भारत के साथ तनाव के चलते नेपाल में रोज के सामान चावाल आता मैधा बबाद क्या वो के उसीन मसूब जाल यह सब चीजे चार से पांच पुना ज्यादा दाम से बिक रहा है भाई यू पंगे ले रहे हो हमसे लिल बिट स्पाइसी एड़ एंट मैं तुम तीनों को यही बताना चाहता हूं कि अगर हमसे दुश्मनी करते हो तो तुम में से कोई एक पैसो के लिए मर जाएगा दूसरा जहापर खाते होए मर जाएगा तीसरा भुख से मर जाएगा तो मैं तुम दोगों को बात पतने जा रहा हूं इसे एड़फाइज वानिंग कुछ भी समझे लेकिन रिक्वेस्ट मत समझे लेकिन अरे कहना क्या चाहते हो भाई हमसे टक्राओ गए तो मिट्टी में मिल जाओ गए और इसी अड़फाइज को देते हुए या फिर वानिंग को देते हुए मैं यह वीडियो यह पर फ़तम करता हो और हाँ आप जाने से पहले लाई शेयर कॉमेंट और हाँ सब्सक्राइब जरूर करते हैं